Assalamu alaikum my dear students, welcome. आपका बहुत बहुत खुश आमदीद है इस लेक्चर में। हम पढ़ रहे हैं कुछ दिनों से process of Sanskritization. What is Sanskritization? मेरे प्यारे बच्चों, ये जो संस्कृताइजेशन है, ये मैंने बोला कि लोअर कास्ट की इमिटेशन है अपर कास्ट के, अपर castes के तई अपर castes के वो जो भी रिलीजियस बिलीफ्स हो, कल्चरल बिलीफ्स हो, सोशल बिलीफ्स हो, ऑक्यूपेशनल बिलीफ्स हो, तो ये इनको नकल करके लोअर कास्ट अपने स्टेटस को बढ़ाने की कोशिश करते हैं। इस प्रोसेस को हम संस्कृताइजेशन कहते हैं। आज हम पढ़ेंगे impact of Sanskritization of on lower caste. Lower caste पे इस संस्कृताइजेशन पे क्या असर हुआ हिंदुस्तान में। This process is particular to India, क्योंकि ये ज़ात पात का मामला, छूत छात का मामला, अनटचेबिलिटी एंड कास्ट सिस्टम का मामला हिंदुस्तान में ही पाया जाता है। तो ये प्रोसेस भी हिंदुस्तान में ही है, इंडिया की, इंडिया से रिलेटेड है। तो यहाँ पे लोअर कास्ट इमिटेट करते हैं अपर castes को, जैसे कि ब्राह्मण्स हो, क्षत्रियाज हो, वैश्याज हो। तो हम देखते हैं कि लोअर कास्ट पे इसका क्या असर हुआ है। First, the process of Sanskritization has increased mobility among lower castes. इनमें एक मोबिलिटी पैदा हुई है, वो बढ़ गई है लोअर castes में, क्योंकि कास्ट सिस्टम में क्या होता था कि लोअर कास्ट वाला अपनी कास्ट को चेंज नहीं कर सकता था, ऑक्यूपेशन को चेंज नहीं कर सकता था, अपने रिलीजियस बिलीफ को चेंज नहीं, तो वो अलग थलग उसको रहना पड़ता था। तो उसके लिए तो कहीं पे हिंदुस्तान में ये प्रोसेस हुई है कि lower castes as a group उन्होंने अपर castes के बिलीफ्स को अपनाया है। सो इससे क्या हुआ? सो इससे ये हुआ कि उनकी मोबिलिटी, सोशल स्टेटस बढ़ गया है, मोबिलिटी, अपवर्ड मोबिलिटी हुई है। Second point, the process has improved the status of lower caste. हर तरीके से उनका स्टेटस बढ़ गया, वो इकोनॉमिक स्टेटस हो, सोशल स्टेटस हो, कल्चरल स्टेटस हो, उनकी ये इकोनॉमिक स्टेटस हो या ऑक्यूपेशनल स्टेटस हो, बढ़ गया है, वो उस, उस वो बेहतर हो गया है। तीसरा, this process has brought change in occupation status of lower caste. जो लोअर कास्ट के काम काज थे वो भी अब बदल गए हैं, उनमें तब्दीली आ गई। लोअर कास्ट के यही और काम हुआ करते थे कि सफाई करना बाज़ारों में, बंगी बनना, यानी वो जो भी फेकल मैटर हो या कोई भी डर्टी थिंग्स हो स्ट्रीट से बाज़ारों में वो साफ़ करना पड़ता था। तो बहुत सारे गंदे गंदे काम उनके लिए, अब उसमें भी तब्दीली आ गई।
चौथा पॉइंट है the process है this process has यानी Sanskritization has brought changes in the culture of lower castes. जो भी लोअर castes का जो घटिया कल्चर माना जाता था, बहुत ही पिछड़ा कल्चर माना जाता था, उसमें भी तब्दीलियाँ हुई। अब वो कल्चरल जो भी अपर castes के कल्चरल ट्रेंड्स को फॉलो करने लगे तो उनने हायर कास्ट के कल्चर को अपनाया तो उससे उसमें भी तब्दीलियाँ आ गई। This process has brought change in the religious beliefs of lower caste. जो लोअर कास्ट के रिलीजियस बिलीफ्स हैं वो भी तब्दील हुए। जो अपर कास्ट के और लोअर कास्ट के रिलीजियस ये बिल्कुल डिफरेंट थे, क्योंकि अपर कास्ट जो मीट जो ये गोश्त नहीं खाते थे, गंदे काम नहीं करते थे, आ, वो संस्कृत लैंग्वेज पे महारत रखते थे, रिलीजियस बुक्स पे महारत रखते थे, और जो लोअर कास्ट थे उनको कोई अता पता नहीं था अपने रिलीजियस बिलीफ्स का। ऐसे अपर कास्ट वाले मंदिर जा सकते थे, वहाँ पे अपने वो जो रिलीजियस बुक्स हैं वो पढ़ते थे, मगर इनको कोई हक नहीं था। सो इसमें भी तब्दीली आ गई। This process brought improvement in their economic status. अब इस उनकी मुआशरती ज़िंदगी, मुआशी ज़िंदगी बेहतर हो गई। सॉरी, मुआशरती भी यानी कल्चरल भी, सोशल भी और इकोनॉमिक, मुआशी ज़िंदगी भी, इकोनॉमिक स्टेटस भी बदल गया, वो तब्दील हो गया, उसमें बेहतरी आ गई। सो लास्ट वाला पॉइंट मैंने डिस्कस किया, social life of lower caste also, मुआशरती ज़िंदगी जो होती है, सोशल लाइफ वो बेहतर हो गई किन की, लोअर castes की, इस Sanskritization के प्रोसेस से। So it has brought many changes in the status of lower castes. So it has proven a good thing for them. So it was the topic today. Tomorrow we shall discuss Westernization. Till then, Assalamu alaikum.